दोस्तों नमस्कार, yono sbi से overdraft account को कैसे क्लोज किया जाता है अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले समझते हैं कि overdraft किसे कहते हैं। overdraft एक प्रकार का लोन होता है जो SBI loan against fix deposit पे लिया जाता है। अगर आपने कोई फिक्स डिपॉजिट किया है या आप फिक्स डिपॉजिट करके overdraft की फैसिलिटी ले सकते हैं। overdraft की फैसिलिटी जब आप लेते हैं अपने FD के ऊपर तो यहाँ पे जो आपको मिनिमम ब्याज देना पड़ता है बैंक को, जैसे कि आपका फिक्स डिपॉजिट में छः परसेंट आपको बैंक पे कर रहा है, उसी प्रकार से अगर आप उसी FD के ऊपर overdraft की फैसिलिटी ले लेते हैं तो आपको जो है सात परसेंट बैंक को देना पड़ेगा उल्टा ही। दोस्तों overdraft में एक अच्छी फैसिलिटी ये है, जैसे कि आपको पचास हज़ार का FD है, उसमें आप overdraft की फैसिलिटी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे नब्बे परसेंट आपको पैसा मिल जाता है। नब्बे परसेंट यानी कि आपको चालीस हज़ार मिलता है लोन, तुरंत ही मिल जाता है, कोई भी बैंक का चक्कर काटना नहीं पड़ता है। और उस चालीस हज़ार में आपने मान के चलिए दस हज़ार रुपये खर्च कर दिए हैं और बचा आपके पास तीस हज़ार रुपया overdraft account में, तो वो जो है तीस हज़ार का ब्याज आपको नहीं लगेगा, जो आपने खर्च किए हैं उसी का आपको ब्याज देना पड़ेगा। ये सबसे अच्छी बात है। इसके बाद जो भी आप पैसा खर्च कर देते हैं overdraft में, उसे आप थोड़ी थोड़ी करके आप चुका भी सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप जो है दस हज़ार रुपया खर्चा किए हैं तो आप दस हज़ार रुपया ही पेमेंट करेंगे, आप पाँच सौ, हज़ार, पाँच सौ करके आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि आपने FD किया है एक साल के लिए, तो आपका जो है एक साल के अंदर में ही overdraft का पैसा आपको चुकाना होगा। आप overdraft जो है yono sbi से कर सकते हैं, SBI के नेट बैंकिंग से कर सकते हैं। क्या संभव है overdraft को ऑनलाइन क्लोज करना? दोस्तों सबसे पहले आप इस बात को समझते हैं, जब आप overdraft ऑनलाइन बनाते हैं उस समय आप तो बहुत ही आसानी से बना लेते हैं, वो भी yono sbi के माध्यम से। लेकिन yono sbi ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं देता है जो कि आप ऑनलाइन ही क्लोज कर सकते हैं, तो इसे आप ब्रांच में ही जाके आपको क्लोज करना पड़ेगा। जब तक आप overdraft को क्लोज नहीं करेंगे तब तक आप FD को आप क्लोज नहीं कर पाएंगे।
एक सवाल आपके मन में ज़रूर उठ रहे होंगे, जब हम overdraft का पैसा दे चुके हैं वो भी FD के मैच्योरिटी डेट से पहले, तो तब पर भी हम फिक्स्ड डिपॉजिट को क्लोज कर पाएंगे या नहीं? तो बिल्कुल भी आप फिक्स्ड डिपॉजिट को क्लोज नहीं कर सकते हैं। भले ही आप जो है समय से पहले overdraft का पैसा दे दीजिए, और जब तक आप ब्रांच में विजिट करके overdraft को क्लोज नहीं कराते हैं तब तक आप जो है फिक्स्ड डिपॉजिट को क्लोज नहीं कर सकते। अगर आप overdraft को क्लोज नहीं कराते हैं और आप मैच्योरिटी डेट से पहले पैसा overdraft में जमा कर दिए जो भी आप खर्च किए हैं, तो क्या आपका कोई भी चार्ज लिया जाएगा? जी बिल्कुल भी कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। और आप चाहे तो इससे रिलेटेड कुछ पूछ भी सकते हैं yono sbi के कस्टमर केयर से, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में yono sbi का Customer Care number हम आपको दे देंगे।